Russia-Ukraine युद्ध का छठा दिन और आज का दिन बहुत निर्णायक इस लिहाज से कहा जा रहा है कि रशिया अपनी ताकत को पूरे एग्रेशन के साथ आगे बढ़ा रहा है। यूक्रेन के मीडिया का इस बीच एक बड़ा दावा, रूस ने वैक्यूम बम गिराया है। यूक्रेनी मीडिया का यह दावा है, यूक्रेन पर अब तक का ये सबसे बड़ा बम गिराया गया है, वैक्यूम बम। हमारे दर्शकों को थोड़ा बेहतर तरीके से मनीष आप समझाएं, वैक्यूम बम गिराने का मतलब क्या है?
देखिए, ये बिल्कुल साफ है कि ये और एस्केलेट कर दिया गया है। जो दावा किया गया है वो थर्मोबैरिक बॉम्ब या एरोजोल बॉम्ब या वैक्यूम बॉम्ब इसे कह लें तो ये ऑक्सीजन को सक कर लेता है और इसका इस्तेमाल पहले भी किया गया है, कई जगह किया गया है और इसीलिए इसकी गंभीरता बढ़ जाती है। और खास तौर पे आप इसे देखें तो एक बड़े लेवल पे खास तौर पे यूक्रेन में इसका इस्तेमाल करना, इसका मतलब बिल्कुल क्लियर है। जैसे यूक्रेन के जो इस समय राजदूत यूएस में हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि थर्मोबैरिक बॉम्ब यानी एरोजोल बॉम्ब का इस्तेमाल करते हुए वहां के लोगों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। रशिया ने इसे वहां पर डिप्लॉय किया है। जनरल चतुर्वेदी, एक और एस्केलेशन जहां आईसीबीएम दिखा रहे हैं, ट्रायड की बात कर रहे हैं, वो अपने डिफेंस मिनिस्टर को कह रहे हैं कि आप तैयार रहिए। अब ऐसे में यूक्रेन की तरफ से दावा।
आ, बिल्कुल सही कह रहे हैं मनीष साहब, ये एस्केलेशन लैडर है और मैं समझता हूं ये स्मर्च ने फायर किया होगा, क्योंकि स्मर्च में इस तरह के बॉम्ब थर्मोबारिक जो मनीष कह रहे थे वो हैं, फ्यूल और एक्सप्लोसिव हैं, जो कि पूरा एरिया का ऑक्सीजन को अब्जॉर्ब कर लेते हैं and people die of oxygen, lack of oxygen.
Lack of oxygen.
And second, वहाँ पे जब वैक्यूम बनता है तो मैंने रशिया में ही एक डेमोन्स्ट्रेशन देखा है, एक बस खड़ी थी वहाँ पे।
मैं सॉरी, मैं आपको बीच में रोक रही हूँ, लेकिन रूस क्या वाकई में वहां के सिविलियंस को टारगेट कर रहा है? बिल्डअप एरिया में क्या ये बॉम्ब गिराया गया है, या रूस को ये पता था कि इवैक्यूएशन यहाँ से हो चुका है, ऑलरेडी लोग यहाँ से पलायन कर चुके हैं, फिर ये बॉम्बार्डिंग हुई है?
अब ये नहीं मालूम कि किस एरिया में हुआ है, तो आ, ये हो सकता है ऐसी जगह हो जहां या तो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप का कोई हेडक्वार्टर्स वगैरह हो, या आर्मी का या एयरफोर्स का किसी का कोई डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट हो, वहां इस्तेमाल किया होगा।
लेकिन तस्वीरों में दिख नहीं रहा है कि रिहायशी इलाका है, दूर से दिख रहा है।
Normally arm forces as a I say as a mandate they don't, unless what Thapar had earlier said कि जहां से वो ऑब्जर्व कर रहे हैं या उसको हमारे अगेंस्ट यूज कर रहे हैं, उन ठिकानों को छोड़ के we normally don't.
Sir एक बार जरा इसको देख लेते हैं कि आखिरकार इस तस्वीर में क्या दिख रहे हैं, जिससे आप और अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाए कि आखिर क्या हुआ होगा।
Пизда. Я ебал. Пизда.
जहां से कैप्चर भी किया जा रहा है, अच्छा खासा डिस्टेंस समझ में आ रहा है क्योंकि बॉम्बार्डिंग जो है काफी दूर हुई है, बहुत दूर ये धुआं उठता दिखाई दिया है।
डिस्टेंस तो है।
हाँ,
चतुर्वेदी सर, आपने तो कहा कि आपने शायद ऐसा देखा है डेमोन्स्ट्रेशन, तो उसमें कोई सिमिलरिटी दिख रही है आपको?
मैंने इसका डेमोन्स्ट्रेशन देखा है स्मर्च का, जब स्मर्च इंडक्ट नहीं हुआ था 2003-4 में इंडिया में आना शुरू हुआ। अब उस वक्त एक बस वहां पे उन्होंने खड़ी कर रखी थी और जब ये फायर किया गया तो जो उसका जो वहां पे प्रेशर और वो सब खत्म हुआ तो वो बस करीब 40 फीट ऊपर जाके फिर नीचे गिरी। तो that is the effect of this, it's a deadly weapon.
My goodness.
And मैं समझता हूं कि
सर कितने दूरी पर आप लोग रहे थे उस वक्त जब उसको डेमोन्स्ट्रेट किया था?
uh, हम लोग होंगे करीब चार या पांच किलोमीटर दूर। हम लोग we were inside the bunkers and we could not have been outside because any effect could have taken place, but
Okay,
ऐसा नहीं।
we were well protected.
और कितनी दूर, बस छोटा सा सवाल, और कितनी दूरी तक ये अपना असर छोड़ता है?
ये करीब uh, uh, करीब 300 से 400 मीटर का इलाका आप देख लीजिए, उसमें वो बिल्कुल इस तरह का होता है।
ठीक, कितना बड़ा इलाका है तो यानी कि
ये जरूर कोई हेडक्वार्टर वगैरह रहा होगा, नहीं तो मैं नहीं समझता कि सिविलियन एरिया में वो यूटिलाइज करेंगे।
या कोई आर्मर्ड कॉलम होगा आ, होगा जिसको
आर्मर्ड कॉलम होगा या कुछ जरूर।
और हम आपको यह भी बता दें कि इससे पहले भी यूएस ने इसका इस्तेमाल अफगानिस्तान में 2002 में किया था और उस दौरान भी इसका इस्तेमाल करते हुए और भी जगहों पे इसका इस्तेमाल किया।
टारगेट करना चाहे।
Brigadier Thapar, vacuum bomb, aerosol bomb, thermobaric bomb, इसके बारे में किसी को पता नहीं था। यहां पे जो दो लोग हैं वो जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन या मिलिट्री जो ऑफिसर्स हैं उनके अलावा किसी को पता नहीं था। लेकिन ये कितना खतरनाक है, लोगों के लिए खतरनाक है, चाहे वहां पर जितने भी ह्यूमन बीइंग या लिविंग और जो बॉडीज हैं उनके लिए कितना खतरनाक है।
देखिए, आप दूसरों की बात क्या करते हैं, मैंने छत्तीस साल काटे हैं फौज में, मैंने नहीं देखा इसको या इस्तेमाल करते हो या अपनी इन्वेंटरी में। तो लेकिन जैसे कि बताया गया, जब ये करता है तो एक तो ऑक्सीजन सक करता है, तो जो आदमी वहां कोई भी लोग हो वो ऑक्सीजन के तड़प के मर जाते हैं। और साथ में जो इम्पैक्ट होता है, जैसे बस उड़ते हुए जनरल साहब ने बताया, तो वहां पर और भी कोई स्ट्रक्चर हो या टैंक हो या आर्मर्ड कॉलम हो, तो उनके पास डेवास्टेटेड इफेक्ट होता है। और जैसे मैंने पहले कहा कि ये डेस्परेशन है रशिया की, डेस्परेशन झलक रही है। जैसे जैसे एस्केलेटरी लैडर पे चढ़ते जा रहे हैं, ये एक तरीके से उनकी डेस्परेशन है, क्योंकि वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी कब्जा किया जाए।
बिल्कुल, लेकिन सर कहीं ना कहीं दावे बहुत हो रहे हैं, तो हमें थोड़ा और शायद इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि दावों को लेकर कोई पुख्ता सबूत नहीं है। मनीषा,
अमित, 2004 में बेस्लन हॉस्टेज क्राइसिस हुआ था, बहुत चर्चित ये क्राइसिस है, उसमें भी आरपीजी के द्वारा थर्मोबैरिक बॉम्ब का इस्तेमाल किया गया था।
हाँ, सबको, हाँ,
आपको आपको तस्वीर याद होगी, सभी मास्क लगा के
अंदर फेंका गया था, हाँ, बाहर
यस,
बाहर आ रहे थे। तो दरअसल ये एक गेम चेंजर के तौर पर है, खासतौर पर उस जगह पर जहां पे हॉस्टेज क्राइसिस हो या फिर कोई एक बहुत बड़ा एरिया हो।
निकल रहे थे।
जनरल चतुर्वेदी, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं? यस।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और इसको अभी तक क्लैरिटी नहीं है, ये बैंड लिस्ट में भी है, जो बायोलॉजिकल केमिकल वॉरफेयर का जो इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हैं, उसके हिसाब से भी इस एम्यूनिशन के ऊपर अभी पूरी
लेकिन सर अब तो सिर्फ दावे ही हैं, क्योंकि इसकी तो पुष्टि भी होनी जरूरी कि वाकई में हुआ है कि नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
लेकिन इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बता देते हैं, हम थोड़ा आगे मूव करते हैं। रूस यूक्रेन युद्ध में बहुत बड़ी खबर आ रही है। खेरसों के मेयर का बहुत बड़ा बयान आया है। रूसी सेना ने खेरसों में घेराबंदी कर ली और खेरसों में एंट्री होने दी जा रही है रूसी सेना की, क्योंकि उन्होंने अब घेराबंदी कर लिया है। खेरसों का चारों ओर से रशियन फोर्सेस ने घेर लिया है। देखिए ये टैक्टिकल बहुत बड़ा मूव है। अगर खेरसों का अगर चले जाना होता है रशिया के पास तो इसका मतलब साफ होता है कि क्रेमिया के साथ खेरसों जुड़ जाएगा, उसको लैंड ब्रिज मिल जाएगा। और जब फिर क्रेमिया से यानी रशिया से फिर क्रेमिया होते जो उसके फोर्सेज हैं आराम से अब साउथ ईस्टर्न जो पार्ट पड़ता है पूरा का पूरा जो डॉनबास का इलाका हो जाएगा अब वो रशिया के कब्जे में आ जाएगा। तो एक बहुत बड़ी खबर इस वक्त आ रही है जहां एक तरफ बातचीत चल रही है, कीव को लेकर लड़ाई हो रही है, खार्किव को लेकर लड़ाई हो रही है, लेकिन इसका मतलब है कि साफ है कि अब साउथ की ओर से एक और प्रांत कब्जे में आ रहा है।
एक और बड़ी खबर, मैं फिर से उसी वैक्यूम बॉम्ब पे आ रही हूं क्योंकि ये दर्शकों के लिए भी जानकारी नहीं है और जिस तरीके से इस वैक्यूम बॉम्ब के बारे में आप लोगों के बीच में इस चर्चा को सुनते सुनते अंदाजा हुआ कि ये कितना खतरनाक है। तो बायोलॉजिकल वेपन है, ये केमिकल वेपन है, आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। अब यूक्रेनी मीडिया जो ये दावा कर रही है ये बहुत बड़ा दावा है। अब इस दावे में कितनी सच्चाई है, कितनी ऑथेंटिसिटी है, ये तो वक्त बीतने के साथ साथ और क्लियर होता जाएगा। लेकिन अभी हमें यूक्रेनी मीडिया के इस दावे पर यकीन अगर हम करें आ, तो रूस बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो गया जनरल चतुर्वेदी। आ, अब वो जो ये कह रहा था ना कि हम कोई कोलैटरल डैमेज नहीं चाहते, अब वो ये बता रहा है कि हम ये भी कर सकते हैं और इसके आगे भी बढ़ सकते हैं।
मीनाक्षी आपने बिल्कुल सही कहा, ये इस पर्पस के लिए भी कि हमारा ये भी कैपेबिलिटीज़ हमारे पास हैं, लोगों का मनोबल नीचे करने के लिए उन्होंने ये किया हो। और एक चीज़ अबाउट जो बायोलॉजिकल वॉरफेयर के बारे में आपने बात कही, बड़ा डिफिकल्ट है प्रूव करना कि ये फायर हुआ या नहीं हुआ। ये चीज़ें इसीलिए
अच्छा, इसके एक्सप्लोजन से क्या ये अंदाजा लग सकता है?
जरूर उस वक्त तो लग सकता है, लेकिन अब आप प्रूव कैसे करेंगे बाद में कि किसने फायर किया, किसका एक्सप्लोजन था, कहाँ हुआ, ये सब चीज़ें बड़ी
सर एक चीज मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, मैं सीरिया की मनीष, उसमें फिर आप बताना कि सीरिया में जब हमने देखा था कि बायोलॉजिकल वॉरफेयर की बात हुई थी, लेकिन वहां पर हमने देखी थी बॉडीज देखी थी, लोगों को घायल देखा था, हॉस्पिटल देखे थे, पटे पड़े हैं। हमने अभी तक यूक्रेन जब इतनी सारी तस्वीरें दे रहा है, यूक्रेन ने अभी तक ये तस्वीरें नहीं दी है कि इस तरह जो वॉर में उसके कितने लोग घायल हुए हैं या कितने लोग यहाँ पर मारे गए हैं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है मनीष।
जी बहुत बड़ा सवाल
हाँ,
जी बिल्कुल क्लेम ही किया जा रहा है कि इतने हमने मारे हैं,
के मार दिया,
या अपने हमारे इतने मरे हैं,
हमारे इतने ही हैं। हाँ
बिल्कुल
कहीं पर भी वो
लेकिन।
बिल्कुल।
फिगर दिख रहे नहीं, बॉडीज नहीं दिख रही।
हम आपको हम आपको बता दें कि हम जितने भी यहां पर हैं उनमें से जनरल चतुर्वेदी हैं जिन्होंने खुद इसका लाइव डेमो देखा है।
हम्म, इस बिल्कुल।
थर्मोबैरिक बॉम्ब, एरोजोल बॉम्ब, आप इसे कह लीजिए सबसे लीथल बॉम्ब है जो ऑक्सीजन सक कर लेता है। साधारण शब्दों में आप ये समझ लीजिए कि जहां पर भी ये गिरेगा वहां का पूरा जो एरिया है कभी करीबन 700 बाय 700 मीटर्स, वहां पर जो भी लिविंग बॉडी होगी वो पूरी तरीके से कोलैप्स हो जाएगी। इसीलिए इसका इस्तेमाल अफगानिस्तान वॉर में यूएस ने किया, रशिया ने इसका इस्तेमाल होस्टेज स्कूल क्राइसिस में किया, उसके अलावा सीरिया एयर, सीरियन एयरफोर्स ने इसका इस्तेमाल सीरिया में किया।
जनरल चतुर्वेदी, अगर ये इस्तेमाल होता है, एक तरफ जहां आप न्यूक्लियर कैपेबिलिटी की बात कर रहे हैं, आप ट्रायड की बात बता रहे हैं, रशियंस कह रहे हैं कि हम पावरफुल हैं और यूक्रेन पे थर्मोबैरिक बॉम्ब, जैसा यूक्रेनियन मीडिया या फिर यूक्रेनियन मिनिस्ट्री कह रही है, थर्मोबैरिक बॉम्ब की लिथैलिटी कैसे और बढ़ जाती है? अलग अलग लॉन्चर, स्मर्च या फिर जो आरपीजी राउंड्स है या एयरफोर्स, उनके जरिए इसको लॉन्च किया जा सकता है आसानी से।
Smerch is one which I have seen and it can be, I am sure from the air definitely it can be launched. लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये केवल escalatory, they are not nuclear की तरफ नहीं है। hmm. मैं कन्विंस्ड हूँ कि nuclear weapons will not be used here and they will never be used as far I think future में भी नहीं होंगे।
मैं अब इसका थोड़ा सा डिप्लोमेटिक एंगल पर आती हूँ त्रिपाठी सर।
जी
जब भी अभी मनीष ये कह रहे थे कि अमेरिका ने रूस किया था अफगानिस्तान में, आज अगर ये रशिया यूज कर रहा है यूक्रेन में, और इसे कितनी दो तरीके से देखा गया। जब अमेरिका ने अफगानिस्तान में इस्तेमाल किया तब आपने कहा कि हम मानवता के लिए इसे इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों वहां पर भी तो नागरिक रह रहे थे। और आज जब रूस ये यूक्रेन पर इस्तेमाल कर रहा है तो आप ये कह रहे हैं कि ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस खड़ा कर रहा है रूस।
देखिए, डबल स्टैंडर्ड है, सीधे सीधे ये वही है कि तुम करो तो पुण्य और मैं करूं तो पाप। <laughs> तो यही चीज़ है। अमेरिका ने जो भी किया, अमेरिका ने देखिए क्यूबा के उसमें अमेरिका अमेरिका ने जरा सा भी झुकने से इनकार कर दिया था, लेकिन वही चीज़ अगर रूस कर रहा है तो ये कह रहे हैं कि नहीं ये गलत कर रहा है। अमेरिका ने कई जगहों पे कई जगहों पे पॉलिटिकल मिलिट्री इंटरवेंशन भी किया है, लैटिन अमेरिका में कई जगह तख्ते पलटे गए हैं, लेकिन वही चीज़ अगर रूस करता है या चीन करता है तो अमेरिका के लिए परेशानी का सबब हो जाए।
बिल्कुल।
एक बार फिर हम आपको बता दें कि इस समय जो तस्वीरों में आपको दिखाई दे रहा है ये यूक्रेनियन एजेंसीज का दावा है कि ये थर्मोबैरिक बॉम्ब यानी एरोजोल बॉम्ब, वैक्यूम बॉम्ब है। जनरल चतुर्वेदी, ये वैक्यूम बॉम्ब जहां गिरेगा वहां पर क्या होगा, कैसे तस्वीर बदल जाएगी, कितना लीथल है ये?
ये बहुत ही लीथल है, डिवास्टेटिंग है। जो आप बता रहे थे पाँच से छः सौ मीटर के रेडियस में सब कुछ तहस नहस हो जाता है और including the human beings, they die of lack of oxygen. और uh, बिल्कुल uh,
नहीं, आपने अभी थोड़ी देर पहले जो दर्शक अभी अभी हमारे साथ जुड़े हैं, जो आपका खुद का अपने आंखों देखा एक्सपीरियंस है वो जरा शेयर करें।
मैं यही कह रहा हूं कि मैंने जो देखा, हम लोग करीब पाँच किलोमीटर की दूरी पे होंगे, पाँच से छः के, we were in bunkers. जब इन्होंने इसको डेमोन्स्ट्रेट करके हमें दिखाया है, एक बस खड़ी थी वहां पे पुरानी, और वो बस एकदम ऊपर गई करीब 40 मीटर के करीब और फिर नीचे गिरी है। तो वो पावरफुल इस तरह से, तो वो ये दिखाने के लिए कि वहाँ पे आसपास जो भी बिल्डिंग्स वगैरह होंगी जरूर बर्बाद हुई होंगी।
सर, आपसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार इसका इस्तेमाल किस वक्त किया जाता है, इसका पर्पस क्या होता है, क्योंकि हर एक हथियार का एक कोई ना कोई टारगेट पर्पस होता है। लेकिन एक, एक हम बड़ी खबर बता दें, उसके बाद फिर से लौटते हैं। खार्किव में रूसी सेना पर हमला हुआ है और रूस के कई टैंक और बख्तरबंद गाड़ियां बर्बाद हो गई। तो इस वक्त एक बड़ी खबर, Kharkiv में जहां पर लगातार लड़ाई चल रही है तो पलटवार हुआ है और इस बार रूस के कई टैंक्स और बख्तरबंद गाड़ियों को बर्बाद किया गया है।
Clean bomb, clean bomb.
यानी कि खार्किव की लड़ाई और गंभीर होती जा रही है, भीषण होती जा रही है। जहां पर एयर अटैक्स हो रहे हैं तो वहीं पर हम देख रहे हैं ग्राउंड अटैक में रशियन काफिले को भी नुकसान पहुंचाया गया है। और ये तस्वीरें इस वक्त आपके सामने है जहां पर आप देख रहे हैं कि खार्किव में रशियन काफिले पर हमला हुआ है।
ये तस्वीरों में बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है कि करीबन चार से पांच की संख्या में जो इन्फेंट्री व्हीकल उनके फोर बाय फोर है, जिसमें ट्रूप मूवमेंट किया जाता है, जो कि आगे के एडवांस मार्च के लिए बहुत जरूरी था। और पीछे देखिए आप, इस समय जैसे ही हमला हुआ उसके बाद की ये तस्वीर है, क्योंकि रशियन फोर्सेस वहां पर पूरी तरीके से गार्डेड तरीके से उसकी आड़ में छुपकर वहां पर वो देख रही है हमला कहां से हुआ, क्योंकि इस समय यूक्रेन में माइन आईडी का इस्तेमाल लगातार किया जा रहा है। माइन से टैंक्स को उड़ाए जा रहे हैं, एंटी टैंक माइंस, और उसके बाद आईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जेवलिन का इस्तेमाल किया जा रहा है। उसके अलावा जो एंटी टैंक गाइड मिसाइल्स है उसका इस्तेमाल भरपूर मात्रा में इस समय यूक्रेनियन कर रहे हैं। और ये तस्वीरों में दिख रहा है। ब्रिगेडियर थापर, एक बार फिर से तस्वीरें देखें, जहां पर इन्फेंट्री व्हीकल के ठीक पीछे आड़ लेकर रशियन अभी भी तैनात खड़े हैं और उनको समझ नहीं आ रहा कि इस चार व्हीकल के साथ साथ कहां से फायर हुआ है, किधर से फायर हुआ है।
नहीं नहीं नहीं, मैं इसमें एक चीज करेक्ट कर दूं, इसमें करेक्ट कर दूं, गाड़ियां बिल्कुल सही बोली रशियन है, लेकिन जो फोर्सेस खड़ी है यूक्रेनियन फोर्सेस, उनके हाथ में आप येलो बैंड देख रहे हैं, जिसके हाथ में येलो बैंड होता है वो सबके सब यूक्रेनियन होते हैं।
बिल्कुल हाँ सही,
यानी कि एम्ब्यूश करके यहां से जब चले गए हैं वो आके अब इसको क्या कर, उसको देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं। तो कुल मिलाकर यहां पर एम्ब्यूश किया गया, इनकी गाड़ियों को यहां पर नुकसान पहुंचाया गया है और उसके बाद जो यूक्रेनियन फोर्सेज है वहां पर पहुंची है।
बिल्कुल अमित, आ, ये बिल्कुल सर्च कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि सर्च कर रहे हैं और पोजीशन ले ली है।
हाँ।
ब्रिगेडियर थापर, ये तस्वीरें देखकर एक बार लगता है कि हिंटरलैंड में अगर आएंगे तो एम्बुश होंगे ही होंगे, इसका खतरा रहेगा।
देखिए, मैंने पहले भी कहा था कि बिल्ट अप एरिया की लड़ाई बहुत मुश्किल है, सबसे मुश्किल मानी जाती है, क्योंकि आ, कोई भी एक आदमी बैठा छुपा हुआ है, उठ के आपके ऊपर फायर कर सकता है। एटीजीएम, जैवलिन, कोई भी एंटी टैंक वेपन या राइफल या कुछ भी और भी कोई नहीं तो आर्टिलरी फायर डायरेक्ट कर सकता है, एक्यूरेट आर्टिलरी फायर। तो आ, ये जैसे आप एक आ, आ, एक वेल में घुस रहे हैं और ऐसे इलाके में घुस रहे हैं चारों तरफ आपका दुश्मन बैठा है, तो इसको सर्च करना, ऑक्यूपाई करना बहुत मुश्किल है।
ब्रिगेडियर थापर, ऐसी सिचुएशन में जो रूसी सैनिक इसे ड्राइव कर रहे थे या जो इस पूरे कॉन्वॉय के साथ मूव कर रहे थे, उन्हें क्या प्रिजनर बना के रख लिया जाता है या फिर वहीं उन्हें टारगेट किल?
देखिए, ये डिपेंड करता है, आ, कोई आ, मैं मैं सिर्फ ये कह सकता हूं कि कोई आ, सेना
सेट फॉर्मूला नहीं है।
पीडब्ल्यू पकड़ने की जल्दी में नहीं होती है, वो नहीं चाहती नज़दीक, पीडब्ल्यू पकड़ने के लिए नज़दीक जाना पड़ता है उसको।
नहीं, क्योंकि शुरुआत में हम देख रहे थे कि कई सारे ऐसे वीडियोस आ रहे थे जिसमें रूसी सैनिकों को बंधक बना के रख लिया गया था, उनके वीडियोस जारी किए जा रहे थे, लेकिन पिछले तीन दिन से हम ऐसा कोई वीडियो आता नहीं देख रहे हैं चतुर्वेदी सर।
आ, जा देखिए जहां जा, सॉरी।
हाँ, हम्म,
अगर ये लोग निकल के अपने गाड़ी से निकल के इस तरह से हथियार गिरा के सरेंडर करते हैं तो नॉर्मली निहत्थे पे फायर नहीं, ये हमारे एक एथिक हैं वी कैन से, और उनको प्रिजनर ऑफ वॉर बनाए।
सरेंडर
लेकिन जब तक उसके पास आर्म है, हथियार है उसके पास, और वो आपके ऊपर फायर कर सकता है, he is a combatant and he can be engaged. So that is what we
Sir इसमें एक चीज मैं जोड़ना चाहता हूं, क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं कि रेस्क्यू हॉस्टेज जो सिचुएशन है, स्नेक आइलैंड पे उस दिन हमला हुआ था, उसके बाद जेलेंस्की ने बोला कि वहां पर जितना हमारा पूरा बेस था सबकी मौत हो गई, कोई बचा नहीं है। उसके बाद रशिया ने वीडियो जारी किया, रशिया ने उनके दो जो वहां पर फोर्सेस थे उनका वीडियो जारी करके बताया कि वहां पर सब मरे नहीं है, उनके लोग जो हमने उनको ले लिया, होस्टेज हमारे साथ हैं, सेफ है। तो जो दावे जो किए जा रहे हैं कई सारे हैं, उसमें बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्शंस है, शायद धीरे धीरे पता लगेगा।
डेड बॉडीज, क्योंकि सॉरी टू से डेड बॉडीज कहीं दिखाई नहीं दे रही हैं।
एग्जैक्टली कैजुअलिटीज हमने सीरिया में देखा है, अफगानिस्तान में देखा है, बॉडीज दिखती थी।
बहुत माइंड गेम चल रहा है और बहुत कुछ सही नहीं होगा जो वो बोलते हैं।
हाँ
तो
देखिए, और इन, इनके, इनका उपयोग जो है, पीओडब्ल्यूज का उपयोग जो है युद्ध के बाद बार्गेनिंग चिप के रूप में किया जाता है।
जी बिल्कुल सर। सर हमारे पास वक्त कम है तो हम ब्रेक के लिए जा रहे हैं, लेकिन फिर से हम वापस आएंगे। रूस यूक्रेन युद्ध की सबसे बड़ी कवरेज नॉन स्टॉप जारी है, लेकिन आपको बता दें कि आज रात 9 बजे यूपी के चुनावी युद्ध पर सबसे बड़ा शो आप देख पाएंगे। india TV के editor in chief Rajat Sharma और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आमने सामने होंगे। तो देखिए योगी के गोरखपुर से india TV का ये ऐतिहासिक शो रात को 9 बजे।
देश का number one news channel India TV, कल भी आज भी लगातार नंबर वन india TV. योगी और रजत शर्मा फिर आमने सामने। india TV स्पेशल रात नौ बजे।
रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध का छठा दिन और इससे जुड़ी हुई एक बड़ी खबर, यूक्रेन के खेरसोन में रूसी सेना दाखिल हो गई है। रूस की इन्फेंट्री यूनिट खेरसोन में दाखिल हुई है। रूसी इन्फेंट्री के जवान इस वक्त सड़कों पर गश्त करते दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, रूस की ताकत यूक्रेन पर लगातार बढ़ती हुई। हमने थोड़ी देर पहले आपको खबर दिखाई कि किस तरीके से खेरसोन को चारों तरफ से घेर लिया गया, लेकिन अब जानकारी ये आ रही है कि रूसी इन्फेंट्री के जवान सड़कों पर गश्त करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।